इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राग है, तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यूं कोई कुछ नहीं बोलता? जुपचाप धुवे को क्यूं छेलता? हो गई परताश्त की अब इंतहा, बुझे सिग्रेट पीडी दिखे जलती जहां, पब्लिक प्लेस पर सिग्रेट पी ना मना ह उलंगन करने पर होगा चुर्माना, दुम्रपान ना करें ना करने दें, दुम्रपान पढ़ेगा महेंगा, खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? दुम्रपान महेंगा पढ़ता है, दुम्रपान आपके लिए हानिकारक है, और आपके चाहने वालों के लिए भी, दुम्रपान पढ़ेगा महेंगा, शिग्रेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है, शारा पीना सेहत के लिए हानिकारक है, कोलार, धर्ती के अंदर का वो हिस्सा जहा सोना ही सोना है, कण कण में सोना है, वो धर्ती जो विदेशों में सोना भेजती है, और जिसका पुराना नाम है कोला हलपूर, यानि जगड़ा और युद्ध करने वाला गाउं, चालुक्य और चोल समराज्य ने इसे अपने में शामिल करने के लिए कई भयंकर युद्ध किये, राजनीतिक जगड़ा, मुर्गा लडाना, जुवा, मटका, इस छोटे शहर की पहचान है, कुलार वे खून खराबा की पहली घटना को अन्जाम देने वाला विप्ति है, श्रिनवासपुर का चनप्पा रेड़ी, इसके आदेश के बिना, यहां कोई भी किसी भी तरह का धंदा नहीं कर सकता, वेंकटेश नाइडू, नर्सिम्हा रेड़ी, इसके दाए हाथ हैं, श्रिनप्पा रेड़ी की कुर्सी पर कबजा करने के लिए, नर्सिम्हा रेड़ी और वेंकटेश नाइडू में भारी खीश्टान चल गही हैं, हां, बैट जा, बैट जा, मुझे पता चला है कि तुम दोनों के बिच कुछ समस्या है, देखो दोनों का अलग-अलग रहना हमेशा रहेगा, यह कॉमेडी शो है क्या, हां, अपने भाई की इज़त रखने के लिए मैं एतनी देर से यहां बैटकत सारी बाते सुन रहा हम, कोई एक साल या दो साल नहीं, पूरे 14 सालों तक भाई के सुख दुख में मैंने उसका साध्या है, देखो, तुम लोग जहां मैं उन तो बिल्कुल भी नहीं मानता हूं मैं, मेरे रास्ते में किसी ने टंग अड़ाया तो उसके टुकडे टुकडे करकेस के खून को कोलार की मिट्टी में मिला दूगा, सोने की जितनी भी खाने अभी खाली पड़ी है न वह खून से लब लबा जाएंगी, किसके सामन आने वाले और मेरे साथ आने वालों की जान और माल की जिम्मेदारी मेरी है, हेई, चलो सब देखा न, वो कैसे बात करके गया, तुम तुमेरा साथ दोगे न, बड़ी जोर का थपड़ मारा, ये तो उससे भी खतरनाग लगता है, धर्म अधर्म की बात बंद कर दो, ये कोई महवारत नहीं है, माइनिंग माफिया है, यहां बैंड भी वजाना आता है, और नाचना आता है, अहां, छोटे भाई हो, छोटे भाई के जैसे ही रहो, बड़ा भाई बनने की कोशिश मत करो, चलता हूं, ओन्मा शिवाया, ओन्मास्षिवाया, ओन्मास्षिवाया। जय शिव शंभो शंकराई जगत पती जय जगदीश्वराई थोठी जीवों के पालन हाँ थोठी लिंगेश्वराई चैनन्दिश्वर हर महादे प्रिलो के श्वराई आदी अनन्त तुम भोलेश्वराई ओम नमस्षिवाया कन कन में हो तुम ही जन जन में हो तुम ही धरती गगन में सब के मन में तुम ही सबकी तुम ही आस्था जग कुछ न तेरे सिवा सारी स्रिष्टी है सिर्फ शिव में इतिहासी युग युग गाए शिव तेरा ओम हो तुम ही भोले तुम ही हो फ्यों ओमस्षिवाया सुरिय में तेज तेरा चांग में तेरी करुणा सारी स्रिष्टी पूजे तुमको भोले तेरा आशिश्वर से सब पाने को तरसे तेरी करुणा में भीगे हरिकरो तुम मेरे आराध्या शिव शंभु हा मन में हमेशा मेरे तुम रहो ओमस्षिवाया हाई शोना हाई स्वीठ हाट क्या हुआ जानू एक साल से तुमने अपनी शकल नहीं दिगाई है मुझे कम से कम फेस्बुक वाट्सअप पर तो आ जाओ थोड़े दिनों तक सरप्राइस रेने तो ना मेरे मोबाल का रिचार्ज कर दो प्लीज हाँ ओके बाई शणा हाँ जब देखो तब फोन पे लगा रहता है रोज इतनी सारी लड़कियों को फोन करता है लेकिन कभी किसी लड़की से मिला भी है तू अरे तो मैं क्या करो यार वो लोग मेरा फोटो मांगते मैं भेजता हूं लेकिन वो लोग अपना फोट देखने के बाद लड़कियां आपना फोटो भेजना नहीं चाहती अगर तु जो भी मिली उस लड़की से बात करता रहेगा तो तुझे वोईस कॉलिंग से ही एड्स हो जाएगा इड्स यह देखो बूरा गोड़ा गया नहीं नहीं स्वामी ए बेटा तू आप बड़े च में लाओंगा अब क्या हम और यह मिलकर फिल्म बनाएंगे तेरे लिए जोक से लाओ अचा सुन कुछ इंडियन निकाल के देना अभे इंडियन में क्या मुझा है बुड़े सब हालतुगरी होती है उसमें फॉरन का देता हूँ मज़े आ जाएगा एक पर देख तो बुड बड़ा ठरकी आई है अच्छा सुन स्वामी जी का कोई सूपर वीडियो आया तो उसे डाउनलोड करके रख देना दूसरे का वीडियो दिखेंगे तो पाप लगेगा स्वामी जी का वीडियो दिखेंगे पाप दूल जाएगा ठीक है ठीक है थांक्यू लंगी डांस हुआ हो कितनी बारland तेरा नाम क्या है वह क्यां की नाम क्या है चे प까지 कैने दो लगार डू के तेरा नाम क्या है वी नागराज नाम है कहा का करता है वो ग्रेनाइट की खदान में एडि का काम करता है मुझे मैं क्या गलती किये है यह इस तरह से तोतला क्यूं रहा है यह यह बच्पन से ऐसा ही होता है इसके साथ भाई समाज्य सेवी बनकर समाज की सेवा करना चाहता है बच्चों की फीस भरने के लिए घर का भाड़ा भरने के लिए घर संसार चलाने के लिए दस लौरी खरीद कर चला रहा हूं मैं और तेरा भाई जब देखो तब यहां मेरी लौरी को सीच करने चला आता है वहाई मुझे एक डाउट है इसका भाई अपने आपको बहुत बड़ी तोप समझता है बड़ा ऑफिसर है वह अटेंप्टू मडर का केस डाल कर दस साल के लिए जेल में डाल देगा मुझे इस इसे मैं रखता हूँ भाई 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 गधे जैसा इतना बड़ा हो गया है और मार खाकराया है उसे मारना क्यों उसके अपर गिर जाता तो वही बहुत था उसे उठने के लिए तीन दिन तो लगी जाते मा बहुत बोल रही हो तुम उसके हाथ में कितना बड़ा चा बात बता तो इतना डरता क्यों है खुद को बचा नहीं सरता तू भाभी डरने के बीच और बचने के बीच में धागे जितना ही अंतर होता है एक्शुली जब उसने मुझे थपड मारा था ना तब मुझे हलका सा दर्द हुआ था लेकिन कुछ भी हो मैं रोया नहीं भाभी अब आप मुझे एक बात बताईए अगर मैंने उसे चार थपड मारे होते तो कल वो चार लोगों को लेकर आता अब सोचो अगर मैं उन चार लोगों को भी मारता तो आगे वो चालीस लोगों को लेकर आता अब मैं चालीस लोगों को तो नहीं मार सकता ना ये बात भी सही है पापा अब सोचिए अगर वो अपनी दुकान तोड़ फोड़ देता तो अपना कितना नुकसान होता फिर कोट केस इसी जमेले में घूमना पड़ता भाभी क्यों इतनी समस्याएं पालना अब मैं मार खाकर वापस आ चुका हूँ तो कितनी प्रॉब्लम क्रियेट होने से बज गई तब ही थोड़ा सा दर्ध हुआ था लेकिन अब तो सब कुछ सही है ना अपनी तो एक ही पॉल एक्शन हीरो बनेंगे तब मेरे चाचा की पावर पता चलीगी आपको एक्शन हीरो पपो तेरी बातें तो टूमच लगती है हीरो हम कभी खुद नहीं बन सकते यह तो सामने वाला बना सकता है वो लोग तो बना देंगे चाचा ऐसा क्या वेंकटेश 200 करोड के गरेनाइट हमें फॉरण भेजने हैं नर्सिम्वा को छोड़कर तुम्हारे भरो से आया हूं मैं यहां पर छोड़ो ना वो सब कुछ मैं समाल लूँगा कि अधा कि अधा कि अधा वेंकट भाई तुम अपनी जान पैचान वाले हो और जान पैचान वालों के लिए मैं जान तक दे सकता हूं वो थोड़ा सा पागल है वेंकट भाई उसके पास भेजा नहीं है पहले उसे अपनी भाशा में समझाईए तभी वो सुद्रेगा कि अ, वो वो वो, हूँ पापा मुझे रिमोट डीजे सुभे आप निउस देखते रहते है रात को दादी सीरियल देखते रहती है मैं कब देखू तू चुचक खाना खा कल जाके मैं लड़की देखके आया और बात करके आया मुझे तो वह पसंद है पर बेटे को पुछना जरूरी है न क्यों बेट कितनी आसान हो जाती मैं खुद लड़की को देखके हैं बात करके आया हूं लड़की बहुत ही सुंदर है बस उसका कलर थोड़ा सा सावला है पापा आप उम्रेदराज लोगों को सारी लड़की आच्छी दिखती है अगर आपको इतनी पसंद है तो आप ही शादी कर है अगर ऐसा होगा तो ही मैं डिसाइड कर सकता हूं पपो चल चलते हैं और थोड़े दिनों बाद संसार बसांगा ऐसा भी कहना शूरू कर देगा तो ने दीजे ना उसमें क्या गलत है शादी के बाद मेरा बाप कभी भी घर में शांती से नहीं रहा है बाहर से खूब सब्सार के कहीं भी सोजाता था आपस मैं कभी प्यार किया कि नहीं क्या पता बस किसी स्वामी जी ने आशरवात दिया और मैं पैदा हो गया इससे जादा मुझे कुछ भी नहीं पता ऐसी बात है क्या स्वामी यह तो हमें पता ही नहीं था हाँ बाभी यह क्या अपने घर क दालना बेलकुल काली माता देखती है हाँ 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 रा शेगर कितना नीचे तक गया है सर एकसोपचास फिट तक गया है सर लंबाई और चड़ाई मेजर करके ऑफिस पहुचा दूगा सर ठीक है ओके-ओके-ओके-क्या हो रहा है सब तुमने सिर्फ पचास फिट तक कई पर्मिशन लिया है और देड़ सो फिट तक खुदाई कर वादी तब तक मेरा ओनर आजाएगा आप उनसे बात कर लीजिए तुम लोग हमेशा ऐसी बाते करते हो आपके ऑफिसर को मोबाइल चाहिए कहा था ना मैं लेकर आ रहा हूं हाँ आजा आजा मैं भी पहुंच रहा हूं सर इसे आठ घंटों तक चार्ज किजिए उसके बाद यूज करना कार गंटे नहीं असी गंटे चार्ज करेंगे तो भी कोई फायदा नहीं इसे देखे स्पेशल आफ़र है सर जो चाहते हैं वो मिलेगा इसमें यह सब नहीं चाहिए भाई इनका भाई कितना कड़क ऑफिसर है यह तुम नहीं जानते जब मैं ऑफिस में बैटता हूना तब अरे उसके अंदर मज़ितार वीडियो चलता है एक बार देखोगे तो मज़ा जाएगा सच में आडियो सुनकर ही आउट हो गया देखिये मेरी पास मोबाइल है मुझे नहीं चाहिए इसमें आप जो चाहें वो देख सकती है आपको एक बास बताए क्या जब आपके पती ग मैं तो मेरा यह वीडियो बना देगी देख भाई मैंने उस रड़की के घरवालों से बात किया है तू एक बार जाके उससे मिल तो ले अगर तुझे पसंद आ गई तो आगे क्या करना है सोच लेंगे ठीक है भाई तुम्हें क्या हुआ है क्या दुख रहा है क्या दुख इहां पर लगीगिंश्य चुप चबचल 2002 तक काम किया है वह मेरे बाद में आया है उससे मेरे बिजनेस को डिवाइड कर लो ने हिस्सा मांगा तो कॉर्वों ने नहीं दिया ना उसके बाद कॉर्वों का क्या हालवा यह तो आप जानते हैं ना भाई होने तो कुरुक्षेत्र यह कुरुक्षेत्र नहीं है जहां न्याय और नीती से मैं लड़ू कीड़े को मेड़क खात साप को बाज खा जाता है जिसके पास ताकत है वही जीतता है नहीं तो वह मारा जाता है राइस मिल रियल एस्टेट एक्सपोर्ट गार्मेंट बिजनस सब उसे समालने दो मुझे सिर्फ ग्रेनाइट चाहिए सूई जितनी सूई जितनी जगभी मैं नहीं दूंगा हीरा मार खाने वाला नहीं मारने वाला यहां जीता है यहां जो कुछ भी है ना उसका मालिक सिर्फ मैं हूँ मेरी मात होगी उसके बाद ही विंकटेश कुछ कर पाएगा नहीं तो मैं उसकी समाधी बना दूंगा उसकी समाधी को कुर्सी बना कर उस पर बैठूंगा पैसा अधिकार का माना मुख्य नहीं है उसको इस्तेमाल करने के लिए हमें जिन्दा रहना होगा पहले उसे समझो ये मुझे ठीक नहीं लग रहा है अभी मैं चलता हूँ नरसिम्ह का एंड काउंटर करवाने के लिए कमिशनर को चेंज करने की बात कर रहा है तुँ हाँ ठीक है कि मैं होम मिनिस्टर हूँ लेकिन जितने भी बड़े डिसीजन्स होते हैं वो मुख्य बंतरी ही करता है अगर आपने मुझ पर उपकार किया तो मैं आपके लिए बड़ा उपकार करूँगा वो सब की सब मर के ऐसा सोच रहें ना मतलब उस लड़की का भाई सत्या भी जिन्दा है यह क्या कह रहे हो आपको मारने के लिए वो लोग प्लैन बना रहे हैं क्या भाई इतना क्यो सोच रहे हैं आपको यकिन हो रहा है चाहिए तो गाउं में मुझे अभी तक यूने है इस बार में मुझे अभी तक क्यों नहीं बताया आप अभी भी मिनिश्टर बने ना इसलिए कमीना है तो कोई नो कोई बहाने बनाते ही रहता है तो वो लो कहा है मैं जानता हूं भाई अगर आपने काम कर दिया तो फिर चलता हूं भाई बेटा काम पर जा रहे है अँटी पपु का स्कूल गई क्या सुबह साथ बचे ही गई वो आपको आए एक महिना हो गया लेकिन मुझे उससे मिलने का टाइम ही नहीं मिला शाम को मैं ही लेकर आउंगी मैं काम खत्म करके घर पहुंचता हूं तो दस बच जाते हैं कोई बात नहीं आँटी बाद में देखेंगा बेटा तुम्हारी मां है क्या अ भाड़ा देना है क्या जा ये नंदे नहीं अ limite को फिको क्या है ल मामी ऐसे सबने कईकी का टाइमह चैल ये जाम्मी बाल दूम्हा हॉ paling जडि़न करते हैं हैरी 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 स्वामी क्या रे तुझे कोई बीमारी हुई है क्या मामी दिस नॉट बीमारी मी कमी राजय योगा सी मैं मन्तिर एक तुमाराइ अठीय लिग्लत बाहुद यहा है सवामी ड़किस अटाप न्याग Tangnaam Style के लदो видео कर दो लुक्ति यहालिबिवान कंषओ इंस्वाइप कर दोडरा नहीं को कि अठाए नहीं सेटने संदिग हाई बेबी अग्ले हाफ एनार में भाहा पूछ रहा है कौने कलर करें अल जिए ब्लू एलो अल मिक्सिंग जिंचक जिंचक पर आपको पहचानों की कैसे है वेरी सिंपल ये आमिर खान शारू खान रितिक रोषन सब को मिक्स कर दिया तो जल्दी वहीं बैट करेंगे ओके बाद करेंगे ओके वाय स्टी तुम दोनों अब तक दूसरे से मिले नहीं यह तो यह फर्स ताइम है यह फोर्टो भी देखाए कि नहीं यह यह सिक्रेट रखने के लिए all avoiding you know my love story a अलग तरह की love story that love story starts from later and from sweater my love story starts from mobile and from temple you know ah मेरी गर्ल्फ्रेंड का नाम है कमली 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 यह वो कमली तो एकदम फूल जैसी थी वो इस कमली की शक्ल भूतनी की जैसी होगी तो तो क्या कहाँगा अब अब यह आशूम क्यों मोलता है तेरी तो अब यार्टिकली एक बास सोचो तुम अभी उसके पास जाओगे और अब अब यह तो तुम क्या करोगे अब बॉल्यवूट स्टाही में आए गा ऐसा काया इस ने यह लोग इस तरीके से क्यों गूर कर देख रहे हैं सी मैं यूर सिस्टार अच्छी देख रही है ना वाट आड़ दू रही है तू ही बता है कैसे देख रहा है अशा लगन मेरी स्वामी मुझे डरा क्यों रहे हो सर्प्राइज देने के लिए मैं स्पाइडर बेंड की तरह आयो तुमने मुझे स्लैप देख रही है और यह मेरी फ्रेंड जोती है हम दोनों वहां चल करके कुछ परसनली बात करने क्या है तुम जरा सामाल लेनों आप यही रही है ह है मेरा नाम शिवराज है हम अल्रेडी कमिटेड थैंक यू तुम इतनी घुपसरोत कि मैंने कभी सोचा भी नी था आइक है तुम आपने सालों से कमिटेड हो आप बिछले एक साल से और यह कितवा है हेलो फर्स्ट लव है मेरा अच्छा आपने तुम आपने तुम आपने कहानी है मेरे फ्रेंड ने का शर्ट चेंज करके जाओ नहीं तुम पैचार नहीं पाएगी लडगी पसंद आई तो आगे बढ़ेंगे नहीं तो जुपचा वहां से निकल लेंगे हम लोग अच्छी समाती ना फ्लो में सच्छ परोसाई नहीं करना चाहिए अरे क्या होते ह कुछ किया क्या तुने अब करूंगा क्या मैं एक ही डालाग में फूला हुआ फुल मूर जाकर रह गया यार फ्लो में शर्ट चेंज करने वली बात मैंने उसे बता डाली तुमको रिजेक्ट करने का एक रीजन चाहिए था और तुने दे दिया यवे बेवकुफ यह सब त इख यह सबर्देर ए शिवराज ए चलो सबर्देर तीजे, मैं खोल देती हूँ अब से ठीक टाइम पर राना एक्स्क्यूज में मैम अच्छली मेरा नाम है टेंशन मतले मेरा नाम सु शिवराज है देखिए मैं आपको बहुत अच्छे से जानता हूँ लेकिन आप मुझे नहीं जानती अगर हम दोनों को एक दूसरे को जानना है तो आपके साथ सिर्फ दो मिनिट बिताना चाहता हूँ आप चलेंगी मिस उस दिन मंदिर के पास कोई आपको फॉलो कर रहा था मैंने बताया था ना ये वही बैट बॉय है मिस अरे बेटा वो तो टेंपल में फॉलो किया वो तो ठीक है लेकिन मैं हच डॉग जैसा नहीं हूँ हूँ तुम्हारी माने घर में गरमा गरम मैगी बनाई होगी जाओ जाके खालो इसने तो मेरे बैंड पचा दी बस दो मिनिट मिल सकते हैं मिस ओके आप मेरे बुलाते ही आ जाएंगी यह मैंने सोचा नहीं था मिस कोई भी बुलाए तो आप यूहीं जाती है क्या मिस हलो सॉरी में मुव में फिल्टर लगाने की सोच रहा था लेकिन वर्ड्स ऐसे निकल जाते हैं अपनी फैमिली के बारे में बताओं तो मेरे पापा के भी से रिटायर हो चुके हैं मेरा भाई अब तक काम करता है और मेरी माँ देखिये घुमा पर बात मत कीजिए मैट क्या कोई परेशानी है तो एक ही बच्चा बस हो गया ओके फाइन मुझे मेरी हस्बंड से पूछना होगा है अब एक मेरे नहीं है गले में मंगल सूत्र नहीं है शादी हुई है इसका कोई एविदेंस तो होना चाहिए आपकी शादी नहीं हुई है इसका क्या एविदेंस अप पीचे पड़ा है वो क्या है अगर मैं आपके साथ शादी कर लूँगा तो मैं बहुत है खुश रहूंगा इसलिए पूछ रहा हूं सुनिये मैं अब तक किसी लड़की के साथ ऐसी बाते नहीं की पता है आपको ओ ऐसी बाते हैं सॉरी मुझे को इंट्रेस्स नहीं है एकक्योज मी अफ यह और अब तरप कर देंगे प्लीज सॉरू कर रही है इस पिक अपर ड्रॉप के बीच में हम अपंडी ल्व स्टोरी को मैरे स्टोरी तक लेचलते हैं ना नहीं तो मैं बेठीए नहीं आपक्रेम नहीं तोरी तक लेए और रखी नहीं है कि आपको देखा तो मुझे अपनी फर्स्ट नाइट यादा गया है मैं अपनी शादी की बात आपसे बोलने के लिए है तो मेरी जुबान ही है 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 अपनी मुझे यह रूट बताया है हलो आपके भाड़े पर आकर मुझे पूरा एक महीना हो गया है आप लैनलोड के बेटे हो इसलिए मैंने आपसे बात की और आपको ड्रॉप करने को कहा वैसे यहां तो आप बड़े शरीफ पंते हो नजली जुका कर चलते हो और बा सुंकर के लड़की कहां से आती है यह जानने वाला जनरेशन है इसले एक महने से वो लड़की तुमारे घर में भाड़े पे रह रही है सुबह शाम रोज इसी रास्ते से आती जाती है और अभी तक तेरी उसे दोस्ती नहीं हुई थु मर्द के नाम पे कलंग है तु तु तु यहीं पर रहता है ना तुझे एक बात पता है मैं मर्द हूँ ही नहीं दुकान चा रही हुमा हाँ बेटी चाबी उपर है लेलो ठीक है आँटी वो लड़की कौन है वो बच्ची है अभी अभी स्कूल से आई है बच्ची स्कूल में मैं समझा नहीं उसने टीचर की ट बेटी पहन की अभी चोटी बच्ची कि अगए नहीं पता था क्योंकि इतन बडी स्कूल में चैनल रहीं ऐब अगे अगर बच्ची ही लगेंगी क्या बेटा तुभी अच्छा मकुल मजा कर लेखेगां अरे बाबरे ये तो शर्मारी यह बिल्कुल अपनी बेटी जैसी है डिक्टो डिक्टो लड़की के बारे में पता करने के लिए कहा तो उसकी मा को लाइन मार रहा है सुनना है क्या है उस बच्ची की कोई चूटी माँ है अंटी तो इतना बिजी है वो क्या का आपने मैं आपकी बेटी की सा शादी कर लू कितनी लड़कियों से शादी करता फिरू हां कुछ काम नहीं है मेरे पिताची भीना डेली मुझे दस लड़कियों की फोटो दिखाते ह और उनके फ्रेंड्स भी मेरी बेटी से शादी करो मेरी बेटी से शादी करो ऐसे कहकर क्यू में खड़े रहते हैं बेटी हां तुम्हारा फोन बज रहा है हां आ रही हुमा मैं कोई भगवान हूं क्या चार चार शादियां करने के लिए गई क्या हलो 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 इस नंबर से म आप फादर वो टिकट कट गया उनका मेरे पापा दूसरे शहर में काम करते हैं ओ इस ओके घर में कोई दूसरा मर्द है क्या क्योंकि बेसिकली मैं किसी लेडी से बात नहीं करता है आप इतने देर से लेडी से ही बात कर रहे हैं आपको क्या चाहिए वो बोलिए आर यू शु मुझे कोई टीचर बहु चाहिए टीचर बहु चाहिए ऐसा कहकर टॉर्चर करती रहती है बड़े लोगों की बात सुनना भी तो जरूरी है ना हलो इस नंबर से मैसेज आया था मिस मैसेज इस नंबर से येस ऑफकोर्स मैने तो किसी को नहीं बेजा यह क्या है आप मेरे स्मार्थ है बढ़िया है पटा लो उसे ऐसा बोलाए क्या मैं कौन हूं यह जानती है मेरे लेंडलोड के बेटे मोटे शिवाई है क्यों सर सिगनल कट हो गया क्या सिगनल सिगनल कट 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 कर हो हुँ यहां यहां भी तोतला रहा हूं जैसे पहचान लिया और गया गया लड़की से प्यार करता हूं लेकिन मैं कितना ग्रेट हूं वो लड़की पहचा नहीं पा रही है इसलिए उसके ग्रीन सिगनल मिलने तक मैं भाड़की हुई लग रही है स्केप और थीक रहेगा सुरिये यहां पर सिगनल थीक से मिल रहा हैं मैं नीचे आकर बात करता हूं क्या यार सब लोग नजर आ रहे हैं लेकिन मेरे दिल को रोशन करने वाली नजर नहीं नहीं आ रही है अरे बत्ती नहीं है इसलिए कुछ दिखाई नहीं दे रहा है यहालत देकर के मुझे गवर्मेंट हॉस्पिटल की याद आ रही है ए दो अरे बुखटा और उड़ी यहां से मॉर्निंग वहाई अचल खड़ा हो ज़ा तू तो उस गली का है यहां क्या कर रहा है वह मेरे घर के टैरेस पर तू क्या कर रहा है वह कविता को लाइन मारने के लिए था लाइन मारने तो अब तू उसकी चोटी के वर अभतों तो अभी से उसको लाइन मार रहा है अभी अपनी उम्र तो देख अभे ठीक से चड़ी पहनने आती नहीं और लाइन मारता है आपने पहनी है क्या दिखाव क्या ऐसी बात करे का तो मैं तुझे चोड़ दूगा सूच रहा है क्या मैं तो बाजु वाली गली में रहता हूं बाज अभाल मैं अपनी वाली को दूणता हूं अभाई क्या चल्ड़ा तुम लोगों मैं भाईया मुझे नहीं पहचाना भाईया बोला मुझे वह को न है यह मेरा ब्रदर है भाईया तो ठीक है गमले के पिछे क्या कर रही हो है हाथ अट अभे कमीने तु है कौन कहां से यहां दस किलोमेटर से आया यहां का बया अदा घंटा हो गया अवे तुम्हारी बुद्धी ब्रस्ट हो गई है क्या जो मुझे भाई कह रही हो अच्छा तुमसे बात पूछू क्या बताओगी उसमें क्या है जो मुझे नहीं है अरे आता हूं आप तक सोई नहीं बैटी नहीं म क्यूं बच्चों के इंग्जाम पेपर करेक्क करने है अभी जॉइंट किया है नहीं कि तो सुभह भी कर सकती हो तो कि सुभह इतने सारे पर करेक्ट नहीं हो पाएंगे मा कितने भी देलो जाये लाइट आने के माद पेपर करेक्ट कर के ही सूँगी आप सोचाईए जैसे जाए जाओ ना क्या क्या आपका डिपार्टमेंट अलग है और उनका डिपार्टमेंट नग इस तो फिर आप पुलिष कमिशनर बनने का मतलब क्या है यहाँ स्टूरंट से यहाँ कितना प्राबलम हो रहा है पता आपको लाइट कट करने के लिए तुम नहीं बोला था अब पुलिस के नाम से ड़रा क्यों रहा है तुम बोलते हो तो ओन कर देता हूं बोलता है बड़ा कमिशनर है चल फोन रख क्या बात है भाई तू इतना एमोशनल क्यों रहा है अच्छे से सुना दिया है उसे अब देखना कैसे बिजली आ जाएगी वह बिजली आ गई मा उठो लाइट आगई चलो अब बल तो कम वाट का था लेकिन चमक बहुत तेजी सराय गुरू जादा देख मत रात को सपने आएंगे मजा कर रहा था तुझे कमिशनर बनाया है इसलिए नहीं कि तुने कोई बहुत बड़ा काम किया है या आगे कोई बहुत बड़ा काम करन है तुझे हम जो करेंगे बस उसमें तुम्हारा सहयोग चाहिए यह है वेंकटेश नायडू तुम्हें इनका फेवर करना होगा ठीक है तुम्हें करना होगा ठीक है अलो वेंकट वह नामर्द मिनिस्टर और पेवकुफ कमिशनर उन लोगों पर भरोसा करके मेरा एंकाउं आर आख बिसनस तुझे इस आख दूंगा ठीक है और कितने दिनों में मरने वाला हों मैं तुम्हें तू अब एक दिन भी नहीं जी पाएगा और तू एक मिनट भी नहीं जी पाएगा जिन्दगी से उप चुके लोगों को मौत की भीग देने वाला नरसिम्भाव में मेरी मौत का दिन तै करने वाला पैता नहीं हुग आज तक समझा कुलार की सड़कों पर दिन दाड़े हत्याय हो रही है और सरकार हाथ पर हाथ रखके बैटी है अंदर ब्रेकिंग न्यूज है तू अपने आपको समझता क्या है इस पूरे शहर का नेता हूं मैं मेरे आदमियों को मार कर मेरे ही सामने डालाग मारता है तू तेरी इतनी हिम्म आपके लिए सत्या को मारने वाला मैं ही हूँ हाँ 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 डायरेक्ट मैटर पर आता हूं मैं अब तुम लोगों को अपने बिजनेस प्रॉफिट में से फिफ्टी परसेंट मुझे देना होगा लेकिन सर जब चन्नपप भाई जिन्दा थे तो उन्हें 20 परसेंट दिया करते थे वो चिन्नपपा था मैं हूं नर नहीं माना तो सिंभा हूं सर किसी इंवेस्टमेंट के बिना 50 परसेंट हम कैसे दे सकते हैं 50 परसेंट देने वाला ही इस को लार में टिक सकता है को लार मेरा है है आगे से कोई भी 10 लाग से ज्यादा का रिजिस्ट्रेशन मुझे बताए बिना नहीं करेगा मुझे बताए बिना रिजिस्टर किया तो रिजिस्टर करने वाले का नाम यहां रिजिस्टर होगा मान लिया तो नर हूँ नहीं तो मैं हूँ सिम्हा चलो भाईया चलता हूं सुपा साथ बजे अर्जेंट काम बोल के तू निकल रहा है ऐसा क्या अर्जेंट है लाव मैं अब तक सेटिंग नहीं हो यह सेट हो जाए कि तो पहले आपको बताऊंगा कान यह वता कोन सेट करने की लिएम दाली मेरी लो ब्रोकर घर में यह माम।ला असान हो यह powinien मैं अपने भाई का ब्रोकर हूं तो क्या गलात है बय्लकुला ना भाई कौन है पता है क्या ओंपर बाडे पर रहने वाली टीचर है हँआ उपर रहने वाली टीचर मंदिर qi जाने के लिए पुजारी से कोई पुछता है क्या अरे बुला ना हुआ जाएगी आ रही है बुला कर देख लो नास्ता रेड़ी है क्या गुट मॉनिंग मिस टीचर जी चुटी हो गई है कैसी बात कर रहा है तू पूछेगा तो मना करेगी क्या मेरे भाई जैसा लड़का पाके वह तो धन्य हो जाएगी च्या तुछे पूछ रहा है इसने पहले जाकर पूछा उसके सामने जाकर करने लगा उसने जाने के लिए बोल दिया बस और क्य सब्सक्राइब होता है फेस्बुक पर शादी होती है वाट्सप पर बच्चा पेदा होता है और अब लेटर लिख वांडी की बात करने क्या भाई हम पाता है यह फोन यह समेस यह चैट यह सब तो है ही लेकिन तो अगर लेटर लिखे उसे पर पूस करेंगा ना तो है तो इतना बड़ा दोखे बाज है मुझे पतख नहीं था आप में तुमसे बात नहीं करूंगा क्यों बे मुझे छोड़ कर तुआ के लिए नौकरी के लिए अप्लिकेशन देने जा रहा है यह अप्लिकेशन नहीं है यार तो फिर लव लेटर है कूल कूल अबे त्रेता इसे ऐसे लेकर आРЕ यह आ रही यह जाऊ है चाँ जाँ क्या ऑधेगा ना जह ना चला और कौफी हो गया नाश्ता भी हो गया वह क्या है लो लिटर लललम लव लटर लललम ललम लव लटर तुम्हें कोई दूसरा काम नहीं है क्यों कर रिचान कर रहों मुझे आपके लिए नहीं बच्ची के लिए क्या इस बच्ची के लिए लव लेचा तुम्हारा दिमाग खराब है क्या बच्ची पढ़ना मत अगर तो इस तरह की हरकते करोगे ना तो मैं पलीस में कप्लेंड कर दूगी समझे तो यह क्या है आंकल देखिये मैं आपसे बहुत पसंद हो अपनी शकल देखिया इने में मुझे लाव लेटर देने की हिम्मत कैसे होई मुझे तो रनबीर कपूर रनबीर सिंग जैसे किसे से शादी करनी है आप तो पुरानी फिल्म के घिसे पिटे विलेन जैसे हो अब यह ज्यादा हो गया सुनो अग्री बार मेर लेटर लिखते से में ठीक से लिखना चाहिए था रही जिया वह था आठाए यार वह थैसे बहुत बद्रा चाहते हो बलात बताना चाहती हूं बुरा मत मानना हाँ बोलो आपको यह लँशाव सूट नहीं होता आप दादा जी ने जो लड़की देखिया उस से शादी करके सेट हो जाओ अरे मैं एसी बिना देखे शाधी कैसे कर सकता हूं दो पता हो ना चाहिए ना शाधी होने के बाद सब पता चल जाएगा छाचा तुम जाओ और जाकार अपना होम वॉक करो श्री राजा श्युराज जी क्वाइन डालेगा तभी बात हो पाएगी अब तो अपना मूव बंद रख ये तो प्यार है दिल की भाषा बस रिसीवर कान पर लगा कर रखो तो भी दोनों के दिल बात करते हैं बेटा अगर तो रिसीवर को इसी तरीके से कान में लगा के रख कुछ नहीं बताया चल मेरे साथ का मा चल बताती हूं मा रहने वाली आंटी आई है अब खड़ी क्यों है बैठिये ना कोई बात नहीं वह तो बाहर गये है बताई क्या बात कुछ नहीं मेरी बेटी को बस टॉपर कुछ लड़के हरोज परेशान करते हैं बाब रहे मैं तो किससे मदद मांगो समझ नहीं आया मेरे पती भी आ नहीं है इसलिए आपका बेटा अगर हमारी थोड़ी मदद कर दे तो अधी बस टैंड पर हाँ बेटा मा यह प्रॉब्लम मैं सॉल्व कर दूँगा अप अंदर जाए ना तुम हैंडल करोगे लड़ाई जगडे से तो त अंदर जाके देखिये ना लेकिन बेटा प्लीज जाओ ना जाओ ना मा अ देखो उन लड़कों से कह दो मैं ही तुम्हारा आदमी हूँ हम आदमी वो क्यों बेटा नहीं आए अंटी इस घर का ओनर हूं यह बतानी जा रहा था और एक बात अंटी आपकी बेटी से वो लड क्या हूँ आप अपनी बेटी को मुझे भाईया कहने के लिए कह रही है आप चोटे-चोटे करके बुलाती है ना मुझे यह रिष्टा ठीक नहीं लगता है आचा ठीक है बेटी इस अंकल को वो लड़के कौन है वो क्या हूँ बेटा बच्ची तुम सरा बाहर बेट करो त अब बजुरंगी हाँ बोल शिवा एक्षन हीरो की तरह एक फाइट करवानी है यह वो रहे अच्छा वो लोग है आप जाए मैं देख लोगा एटीचर आई बेशलाम करो आँ पढ़ाईये पाथ पढ़ाईये अर्पाथ पढ़ाईये अर्भी पाथ पढ़ाईये अर्भी हीरो मैं हूँ और एक्षन भी मैं ही करूँगा तो तो सिर्फ यहां पर मेरी मदद करने के लिए अगर तू जाएगा तो तो ही हाइलाइट होगा ना मैं आगी जाओगा तो पीछे अटना पाठाटर पढ़ेंगे अरे टीटर जी पाइए नाई बाला ओहो तेरे बाल कुछ ज्यादा ही बढ़ गए है लगता है क्या रे क्या बगवास कर रहा है यह दास तलवार नहीं उठा ता और अगर उठाई तो खून निकलने तक तलवार नीचे नहीं रखता और रखेगा भी नहीं सिस्टर एक मिनट चलिए अगर चुप रहेगा तो सालों जीए गा नहीं तो तीन मिनिट में फिनेश अरोत लोगों को खून देखकर चक्करा जाता है इसलिए यहां देकर आयों आपको आप चुप चप यहां बैठकर इसे खाते रहे हैं बैठे बैठे आप नहीं जाएंगे क्या मैं बच्पन से बहुत गुस्से वाला हूँ अगर उन लोग को उ कुफान भगवान जब खुश होते हैं तो धर्ती पर कुछ खास लोगों को भेज देते हैं और जब उन खास लोगों का दिमाग हटता है तो वो दुनिया का काया पालट करते हैं उठा उठा के पटक पटक के मारोंगा अरे यार देख रही है कि उलको अंदर बटा कर आधा इसने तो फ्री में फिल्म दिखाई है पहले उस टीचर को आने तो तो तुम छोड़ दोगे ऐसा कैसे हो सकता है वह प्यार नहीं करती पर मैं तो लब करता हूं ना भाइया वह बहुत हो चुकी नटरंकी अप चुप-चप निकल ले इमान दरी से बताओ तो आप सुनने व वाला हाथ है और इसका मारने वाला हाथ है दोस्त मैं चाई पीकर आता हूं तब तक तो इनको सुला देना नहीं तो मुझे आना पड़ेगा यह भाई एक चाई पीला देना जाना खेल शुरू हो चुका है जा जा झाहर टो अहीं प्रड़ देना प्रड़े आए है ज़ उसामा जाना बाला है डोपका है जाना फुछ कर दास्टाबड़ेगे है जैसे घज दुछ कर दोस्तिका है आप स्बू़ार चामार्स दुटूबड़ेगास अज। हुआ पर गफार्थ। यह हुई नबाद यह हुई नबाद माल उसे महिये का और चाहे आईसा हुई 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 अ ह् है हुई एक लड़की को छेलिने से पहले उस लड़की का लवार होगा और लवार का फ्रेंड होगा और फ्रेंड में कितना पउर भल्र घंजिप के लिए जान देने के लिए रेड़ी जान लेने के लिए रेड़ी है यह सब देखकर सुसकर स्टेब आगे लाना होता है अरे जेब क्यों फाड़ दी तुन्हें हाँ फाइट करने के बाद जेब भी फटेगी मुझ भी फटेगा यह भाई चोट तो दिखा ना और स्टूर्ष WAS कुछा हां Zhu अरे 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 अ आरे ओके ना हम चलो चलते हैं आजा वह पीजिये, भाइड खता उगोई, आजड़ा और है, वह फॉर टोपने होता तो यह एदा दुफाइड और ही चुप रहा है बच्छी उनन लोगों को उठने के लिए 4 महने लगे लिए चलने के लिए 6 महने लगे और भागे लिए 9 महने लगे आप भी मेरा पीछा करके तुम मुझे बता देना तुम मुझे बता देना मैं सब संभालूंगा थैंक्स एट्स ओके तुके यह रहाँ आप भी मेरा पीछा करके मुझे टॉर्चर मेःट करो प्लीज घटलो कड़ेंगो वह वह थो इस गिरा वो पढ़ा उसका चलो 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 करने की आए यह सट क्या हो गया नसीमा रेडी की ख़दाने सर, सिर्फ 60 फीट की पर्मिशन मिली है, पर वो अब तक 1500 फीट से ज़्यादा खुदवा चुका है, हर महीने इसी तरह कम से कम 4-5 लोग मर जाते हैं सर, ये बात बाहर ना फैल जाए, इसके लिए वो सब को पैसे दे कर खरीद लेता है, मैं क्या करूं मुझे कुछ समझ में दिया, वो तुम्हारा फ्रेंड कुमार है ना, हाँ वही है, और वो लड़की कौन है, नंदू, तुम इतना टेंशन क्यों ले रही हो, वो नंदीनी है, वो दोनों साथ साल से एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन लड़की के घरवालो मैं हूना, मैं एक मिनिट में आता हूँ, ठीक है, नंदीनी, कैसी हो, मैं ठीक हूँ जिवा, चलती हूँ, ए, क्या प्रॉब्लम है यार, जग्गा, उसके मा के तब्या ठीक नहीं थी, तो रोज उसके मा को इंजेक्शन देने चाहती थी, कुछ नहीं होगा, सब ठीक हो जाएगा, डरिये मत, अब मैं चलती हूँ, उसके बाद, मैं जहाँ जहाँ जाती थी, वो मुझे फॉलो करता था, मेरे ट्यूटी टाइम पे वो खड़ा रहे के मुझे देखता रहता था, तब ही मुझे नहीं बता था, कि वो मुझे प्यार करता है, थोड़े दिन बाद, जब उसके मा घुज़र गई तो, एक तीन वो, मैणम, आप से कोई मिलना है, क्या बात है जगा, नंदू, यह सही समय है नहीं, मुझे नहीं पता, मेरी मा मरने से पहले इस बारे में तुमसे बात करना चाहती थी, मगर इतने में तुम्हारी मेरी शादी हो गई, अभी चाने दो, अभी तुम मेरे साथ चलो, वो मुझे ऐसी बात करेंगा, मैंने सोचा नहीं था, उसके बाद, रात को मेरे घर आया, और बहुत बड़ी बाते करने लगा, उसका टॉर्चर मैसे नहीं करपा रही थी, मैंने अपना घर चेंज कर दिया पाद भी आगे, बोला था ना मैने तुसे, तुझे मैं तीन दीन का समय दे रहा हूँ, तु क्या करेगी, कैसे करेगी, मुझे कुछ नहीं बता, सब कुछ खत्म करके, मेरे साथ रहने आजा, उसके बाद, तु और मैं, आराम से, जा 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 राम सी ता राम, ये बोलने, ज सोचा था तुम गंगा की तरह पवित्र होगी लेकिन इसके साथ चादी करके तुम अपनी सारी पवित्रता खोदी फिर भी मैं तुछे स्विकार करूंगा अगर तुम मेरे पास नहीं आई तुसके टुक्ले-टुक्ले कर दूंगा याद रखना तीन दिन मैं क्या करूं मेरी समझ में नहीं आ रहा है अगर ऐसे ही रहा तो मैं मर चाओंगे उस कमीने के हाथ पैर तोड़ेंगे तभी चैन मिलेगा मुझे तु पागल हो गया है क्या तु नजर उठा कर देखेगा तो तुझा मार डालेंगे उनके लिए तो इनसान की जान का मतलब ग पागलों जैसी बात मत कर अगर नंदनी से शादी करने के बाद ऐसी हालत होती तो क्या मैं उसे छोड़ेता साथ साल साथ साल तक हम दोनों साथ में थे तो क्या मैं उसे भूल जाओं क्या है वो अपने माबाप पत्ती के साथ खुश रहे यहीं चाहता था मैं और अब वो मर गोट के मर रही है यह देखे भी में चुप रहा हूं अरे वो लोग तुझे जानते हैं यार उन लोगों को मारा तो मैटर वहीं खत्म नहीं होगा वो नर्सीमा का आदमी तुझे ढूंता हुआ जरूर आएगा कौन मालेगा यह पता होगा तभी ढूंडते हुए आएगा ना करोड़ो करोड़ इंवेस्ट किये हैं कौन देगा पैसे तेरी गॉर्मेंट देगी ऐसा नहीं है भाई इससे पहले आपने जो कुछ भी कहा मैंने सब किया है ना टेंडर कोई लीजे आपने जिसे देने के लिए खा उसे दे दिया प्लीस भाई हर महिने चार मौते हो रही ह मरने वाले को आज तक कभी कोई रोक सका है क्या देखो सिगरेट पीने से जब हजारों लोगों की मौत होने लगी तो सिगरेट के पैकेट के उपर स्मोकिंग इस इंजूरियस टु हेल्थ लिखने का रूल बना दिया गया फिर भी लोगों ने सिगरेट पीना छोड़ दिय देख भाई रूल्स होते हैं बनाने के लिए अगर चाहो तो तुम्हारी लिए काम कर देता हूं अपने ख़दान में बड़ा सा बोड लगवा देता हूं माइनिंग एरिया डेंजर जोन लिखवा कर ठीक है अब बाइब बाइब लोगों को काम पर नहीं आने दोगे ना त लाक रुपया जादा देने के लिए बोल दो और जरा ये भी पता कर लो कि इसे भी कुछ चाहिए क्या ये क्या है बाई मैं जान के बारे में बात कर रहा हूं आप पैसो के बारे में बात कर रहे हैं जिनकी मौते हुई है उनके परिवार के बारे में सोचे बाई उनकी इतना सिम्हा रेडिस से पंगा लिया ना आप तो बोडी से सर अलग कर दूगा सर आपको उन्से उड़ा बोले क्या जरूँगा इसकी में पर बात करें दूँगा जैये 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 बोलो मा शांती प्रेगनेंट है बेटा डॉक्टर ने अभी अभी कनफिर्म किया तू जल्दी से खराजा आता हूं मा घर में एक नया महमान आने वाला है इसकी खुशी मनाए या फिर तू मार खाकर आ रहा है इस बात का दुख मनाए ये बात मैं समझ नहीं पा रहा हूं इस बुरी समाज में रहते हुए अपने अंदर गुस्सा पालके रखना अच्छी बात नहीं है अगर गुस्सा अंदर रखा तो तुम्में और उनमें क्या फर्क रह जाएगा ज़रा खुद सोच के देखो क्या सही है हमारा आज का समाज और इसमें रहने वाले बुरे लोग अगर इन सब को देखें तो हमें ऐसा लगेगा कि हमारा यहां जिन्दा रहना गलत है मगर यह समाज ऐसा ही है अगर यह पहचाल ले जाल ले और समझ ले तो फिर आदमी संतोश हेगडे अन्ना हजारे जैसा बन जाता है ऐसे बुरे समय में तुम्हें क्या फैसला लेना चाहिए यह बात तुम खुद ही सोच लो कोलार में नरसिमा अपना खदान बिना नियम के अधार पर चला रहा था वहाँ पर भूखनन अधिकारी नागराज और उनकी टीम ने बिना नियम से चलने वाले खदान को खुदने के लिए सिफ साट फिट तक का ही आदेश दिया था लेकिन नरसिमा ने 150 फिट तक खुदवाया है इसलिए नरसिमा के खदानों को सीज कर दिया गया है और नरसिमा के खिलाफ एफ आयार दर्च कराने के लिए भूखनन अधिकारी नागराज और उनकी टीम ने सुप्रीम कोट में केस दाखिल किया है अब देखते हैं कि सरकार इसके खिलाफ क्या कदम उठाती है भूखनन अधिकारी नागराज ने और उनकी टीम ने जो कदम उठाया है वो बहुत ही एहमाना जा रहा है इस आफिसर को छोड़ना नहीं है बाई, मामला भी ताजा है इसे अभी क्या भी मारना होगा अभी मारना भी मार मारना है प्ταशी मेंड राणना इ्यान! अीछो फुनाएम! तराइमत वैandez! जब दो जो जा, जिए जो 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 का तक भागेगा एए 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 ब़रो इशे कुमार, तू है, तू मरने के लिए यहाँ है कुमार, तू है तू है जल्दी, चल्दी, चल्दी, चल्द, बर्जा किसने किया ये सब, कुमार ने भाई, अच्छा सुन, अपने फैमिली के साथ मैसूर में शिफ्ट हो गई है, तू थोड़े दिनों तो कि इस गाउं में आना भी मत, जो भी होगा, मैं तुछे फोन करूंगा, चल्द, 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 रंगा अभी मार्केट रोड ट्रॉस कर रहा है, उस आफिसर को फोन करो, जी बाई, हलो आफिसर, बोलियो सर, तुझे फोन क्यों किया पता है, क्यों सर, ताकि मैं तुझे तेरी मौत दिखा को, क्या जबर्दस साउंड एफेक्ट है, जिन्दा है कि मर गया, देखो जरा, सुरी सर, उनको नहीं बचाया जा सका, पापा, क्या हुआ पापा, पापा, क्या हुआ पापा, क्या हुआ पापा, क्या हुआ हुआ पापाँ, क्या हुआ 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 अभी तक हम लोग हॉस्पीटल में निकलते ही फोन करूँगा मैं सर मेडिकल अफिसर आपको बुला रहे है सर चलिये चलिये सायन करो अशोक कंका आपका बेटा पीकर गाड़ी चला रहा था रहे है रिपोर्ट-पी लिखा है यह क्या बोलरे है नहीं हो नहीं करने मेटा शराब नहीं पीता था कौन सा बेटा बाप को ब отправ कर help को यह कोई नहीं बात नहीं है सायन들 करो नहीं शराब नहीं हे पीता मैं जानता हूं वो एक बहुत ही अच्छा लड़का था है मुझे अपनी बक्वास मा सुनाओ साइन करो और अपनी बॉड़ी लेकर जाओ कि साइन करो कि अशुक हाँ इसमें कुछ तो गरबड है कि कल माइन्स बंद करवा दी और आज मेरा बेटा मर गया हुआ कि इसमा का की हातलगता है कि एक बार और ना चाहिए सां आप इक बार और प्सपाहर कीजिए है है हालो भाई आमने इंहारा है तो अम्हारा तेरे बैटे ने न्या किया है क्या ते द्दूलि अले वाज़ाय में जानता हूं माय Island को च्छलाना कितना मुष्िना जानता है तु जए एंध से लेकर डीसित तक व्लाख ओर रुपर खर्च करना पड़ता है सांद करके चुप चप निकल यहां से तुम लोगों ने मेरे भीटी गुंआरा मैं सान नहीं करओंगा साइन नहीं करओंगा मैं यह मामला कोट में ले जाएगा इसका पेपर का है यह यह न तेरा साइन यह तेरा साइन नहीं है इसे प्रूफ करने के लिए तुझे कम से कम लग जाएंगे तब तक तेरा कोई बेटा था उसका मडर हो गया यह तुझ भूल जाएगा अगर तब तक जिन्दा रहा मैं कोट में देख लूँगा तुने ठीक नहीं किया है मैं कोट में ले जाओंगा मैं यह मामला कोट में ले जाओंगा चलिए सेर आपको बेटा हुआ है हमः भूमी भूमी देखो सर्प्राइस केक अज हमारी भूमी का बट्डे है बूमी हैपी बर्थ-डे है हैपी बर्थ-डे तूज़अ बहुआ है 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 यहाँ बर्थ दे डियू अश्य पर चलिज़कर हो गड़ा हम से अब गलाए यूज़कर है दो ग्लास क्यों डाल रही हो बेटा और अधा ग्लास डालो अभी हम चार लोगी है ना मा इतने में हो जाएगा शांती शांती क्या हो बिठा पोस्ट मिस्टर नागराजू कोन है सर कहां क्या बात है उनके नाम का एक कॉन्फिडेंशल लेटर आया है लगदो सर यह सरकार के तरफ स्याया लेटर है यह उनके हाथों में ही देना होता है सर अगर वह भी नहीं है तो मैं कल आजाओंगा सर थैंक यू सर ने मरसिम्हा सामान याद भी नहीं है गार्मेंट्स, राइसमिल, रियल स्टेट, माइन्स यह सब वो बेनामी चला रहा है आपके बोलने पर अगर मैं ऐसी निउस पेपर में डाल देता हूं बाद में अगर वो यह क्लेम करता है कि पेपर के निउस गलत है तो बूल जाओं पर कैसे भूल जाओं सर मैं उसका बाप हूं एक नहीं दो नहीं पूरे 25 साल उसे पाला वो पैदा हुआ तो उसका नामकरन किया उसे लाठ प्यार दिया जब पहली वार उसने मुझे पापा बोला तो मेरा दिल खुश हो गया था सर मैंने अपनी पूरी इस तक वो मेरी जिन्दगी में जिन्दा है और आज मैं इन ही हाथों से उसकी चीता को आग लगा किया हूं सर मेरा खुल रहा है मेरे बेटे को मारने वालों को मैं जिन्दा नहीं छोड़ूगा सर अगर वो मेरे सामने आ जाय तो मैं उन्हें यह घुपके मार दूगा लेक सर अगर ब्लीज तो मैं जाय प्रचा रेका करें जाय झाट जाय है दो चाय देना भाई है उदर क्या देख रहा है उस नर्सिमा को उठा लेता हो क्या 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 मेरे भाईया एक्सिदेंट से नहीं मरे है के मर्डर हुआ है उनको मुडर हुआ है रहा है यह इए व लग्रों क्या कि है इसा कि तुम सब कोट ले जाओंगा उसे किसी भी हालत में मार के रहूंगा पागल हो गया क्या तु उस दिन कुमार को तुने एडवाइस दिया था वह गाउँ छोड़ कर चला गया अब तु गाउँ छोड़ कर जाएगा क्या वह लोग मामुली लोग नहीं है कि उनका मडर कर देग किसने मारा है यह अगर मुझे पता नहीं होता तो कोई बात नहीं थी किसने मारा है यह पता होने के बाद मैं कैसे चुप रहा हूँ के बाबी के पेड में पलने वालम क्या गलती है उसकी क्या घलती है उसकी कि अगर वह बच्चा चाचा जैना मेरे पापा काया पूछेगा तो तुम्हारे पापा को गिसे ने मार दिया और मैं उसका कुछ भी नहीं कर पाया ऐसा बोलूंगा क्या देख में फैस्ते लेगा तो कैसे के ऐक गाल पर मारा तो दूसरा आगे कर सकते हैं कि एक जहां निकाली तो दूसरी जान नहीं कि निखल सकते हैं हिम्मत है इसलिए मधुमकी के छट्टे में हाठ डाला है मैं चुप नहीं रहूंगा भगा भगा कर मारूंगा भगा भगा कर मारूंगा उन्हें भई आराम से बात करना यार खत्म कर दे उसे किसने मारा क्यूं मारा कैसे मारा किसले मारा किसी को बता नहीं चलना चाहिए कुछ भी हो जाए उसे छोड़ना मत बिल्कुल नहीं कर दे तू खाक लेके चल तू ऐसा जलजला बंत्री शूल तू शंकर का प्रोच जगाले तू अंदर का रूप दिखादे तू भयंकरा शेरुक जैसे चलता जातू ज्वाला जैसे चलता जातू अपनी बना के दिशा तुष्मन चाहे आए ठेरो चुन-चुन के तू सब को मारो तू उसे न कोई भचा तुष्मन चाहे तू संपरीघी संहार तू करते ये भूमी तू साहिम को वो सीख दे तू दास्ता ऐसी लिख दे तू रत चरित्र पे परवार गंगा जमुना कावेरी की खाके सोगन तू कुश्मन की रत रत दे बहार यार तू ये इसमें क्यों लगा रहा है इस फोन में आने वाले सारे कॉल्स इसमें रिसीवड हो जाएंगे इसे कुछ भी करके नर्सीमा के फोन में फिक्स कर देंगे तो वो जो भी बात करेगा उसे हम सुन सकते हैं वो भी किसी को पता चले बिना यहीं से हमारा काम शुरू वो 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 यह का जा रहा है तू यह जा रहा है कि आपने मोबाइल मंगवाएं भगवान कभी मांगता है क्या भग लोग तो खुदी अपने पास से देते रहते हैं मैं भग तो अपने दर्शन करने के लिए था लेकिन हमारे वागवान साक्षात अपारे सामने प्रकट हो गया है मुझे तो थिरुपती में भी उतना संतोष मिला जितना आपको सामने देख के संतोष मिला है है बगवान यह आपके कुछ जम्चे आपका दर्शन नहीं करने दे रहे थे अब आप साक्षात मेरे सामने है तो मुझे किसी का कोई डर नहीं भगवान मैं आपके लिए कुछ भेट स्वरूप लेकर करके आया हूँ आशिरवाद के बतले में यह तुक्षीज है आपके इस आन्द मान शान्द के सामने यहीं चौराहे पर मेरी मुबाइल की दुकान है आपके आशिरवाद के बिना कैसे चलीगी भगवन बस आपका आशिरवाद म मोबाइल है मौबाइल ने पट बडर्ण है चलता हूँ चलता हो चलता हूँ काम हो गा है काम तो हो गया हैलेकिन वह से निकल ना बहुत ही मुश्किल हो गया था सच मतारा हूं मेरी तुछ अलो अपने गाओं मेडिकल केंप के लिए गारें आते थीक रहता अगले शुक्रवार को अच्छा ठीक है मैं बाई को पता देता हूं ठीक है भाई पूंदा चंद ने लुष और देता हूं ठाई कर दे दर इंदो को राख च्वाला तू ऐसी जला सीने को करके बॉला दी बनके चलती पिरती आंधी जड़े सब की देहिला अपना कर तू कोई देरी कर दे उनकी रात अंधेरी युद्ध है क्या ये ठिखा च्वाला मुखी की आग है तू शिप्शंकर का नाग है तू पचे ना जिसका तसा च्वाला तू को है तू को कि आप बुद्ध झाला ओ सका तू तू झाला को है तू कि इपक दो नाग है थाद़ प्रू राला युद्धे का तू जाओ प्रूः गुरू इस टाइम पर आप यहां मैं कुछ सोच रहा था क्या सोच रहे थे आप जो लोग पैसा लेकर मर्डर करते उन में से तुम किसी को भी जानते हो क्या आप होश में तो बात कर रहे हैं ना गुरू यह बच्चु का खेल समझ के रखाया क्या हमारे देश के अंदर पैसा और अधिकार का होती यह कि नहीं पता नहीं लेकिन हम जैसे हो को सजा जरूर होती है आपकी सोच बिलकुल गलत है लगे और बीक्रवल मोच सकती है यह तो तुम मेरे बेटों को मारने वाले की समाधी बनाने में मद़ध करो। या फिर मैंने अपने बेटे से बहुत प्यार कि इस गलती के लिए उसके बगल में मेरी भी समाधी बनवा दो ऐसी बाते क्यों कर रहे हो गुरू तुम जानते हो या नहीं यह बता हो बहुत पैसा खर्च होगा इन सब के लिए उनकी लाश देखने तक चाहे कित्रा पैसा खर्च हो जाए मैं तयार हूँ मुझे कुछ तो करना ही होगा ना हम अभी रेड़ी के पास जा रहे हैं रायल सीमा के लाके में इसका बड़ा नाम है आए रेड़ी भाई कौन से रूम में है यह लोग हैं बैठो बैठो नमस्ते तो यह मामला है है मेरे बारे में इन्हें ठीक से बता के लाना चाहिए था ना इन्हें लेकर जाओ आओ नरसिमा को उठाना कोई बड़ी बात नहीं है अगर उसकी जगे कोई और होता तो मेरा भाई ज़रूर मार देता दरहसल बात ही है कि वो भाई को बिजनेस में बहुत हेल्प करता है यसलिए यह नहीं हो पाएगा इया करता है आले, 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 आले देखो, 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 चाचा आए है, चाचा जी, देखो, नाक भाईया जैसा है ना मा, तुम्हारी नाक तुम्हारे पापा जैसी है, तुम्हारा कोई भी केस होगा, तुम्हारा कोई भी केस होगा, तुम्हें पर्सनल इंटर्स लेकर तुम्हारा काम करूंगा, तुम्हारे लिए जरूर करूंगा, यह मेरे घर के गागसात है, घर के स्थिती समय ठीक नहीं है, ऐसे समय में शादी, लव यह सब, और तो और सारी जिम्मेदारे भी मुझ पर आ गई इसलिए, इसलिए इसलिए अपने प्यार को हम डिसकंटीनिव कर देंगे अच्छा रहेगा तेखो यह मत सोचो कि मंगल सुत्र पहनाने के बाद मैं तुम्हारी बीवी बनूगी जिस दिन मैंने शादी के लिए हां की थी उसे दिन तुम्हें अपना पती मान चुकी थी तुम्हारे लि जी जाजी से मिलने के लिए कोई आये है वो अंदर है आप अंदर जाए आए सर आइए आए आए है इसमें तीस लाग में पांच लाग रूपया कम है यह रख लीजे बाकी के पैसे मैं काम होते ही दे दूँगा नहीं अशोक मैंने पांच लाग आओ डाल दी हैं अब यह प लेजिए पार्डि के बारे में एंक्वारी किया हूँ कोलार में बहुत चलती है उसकी हम ने सोचा था कोई छोटा आदमी होगा लेकिन बड़ा डील है अगर अगर हमने डायरेक्ट किया तो थोड़ा रिस्क होगा अपने किसी आदमी को भेज के करवा तो यह काम आप खुद अपने हाथों से कीजिए एक बार जब हमने आपसे वादा कर दिया तो यह काम जरूर पूरा होगा सर आप कहां खोगे देखिए फोन बज़ रहा है सर फोन उठाइए बात कीजिए साब ठीक हो जाएगा मैं एक निट में हालो मैं हुझी बोलू क्या है शादी के घर पहुंचे क्या हां मैं शादी के घर से ही बात कर रहा हूं हमारा शिव और ऊपर रहने वाली शांती एक दू अब आप मैं घर आके बात करता हूं ना ठीक है क्या बात है जल्दी बोलो आ उपर देखो हां बोलो ना क्या बात है अंदर जाकर देखो खुझ जान जाओके हां अच्छा है एंगेजमेंट के लिए एक डेट फिस कर तो अब आप अजा शादी करता हूं एजी होने वाला हां लड़का बहुत सिधासादा अभी शादी के कोई जल्दी है क्या जिस घर में बुरा हुआ हो उस घर में शुब काम होना चाहिए ऐसा लोग कहते हैं हम सब जानते हैं तुम चुप रहो बस मा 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 कोई भी मेरी हालत को समझना ही नहीं चाहता है शिबू पापा से एक तमकायरी थिएटर मडीकरी एक साल में मैंने उसे फॉलो किया है इन तीन जगहों से उसे उठाने का मौका है इन सब में कॉलेज वहां पर एस पी ऑफिस है वहां तो रिस्क है वहां उसे नहीं मार सकते है उसके बाद थिएटर इंटर्वल के टाइम वो दस मिनिट के लिए टॉलिट जाता है मगर उसके लड़के कॉरिडोर पर ही खड़े रहते हैं एक कर सकते हैं मिनिस्टर त्योहर मनानी के लिए जहां वो पैदा हुआ है उसका हों में जाएगा और उसके साथ सेक्यारिटी के लिए नरसिमा भी जाता है सुभा ठीक छे बज़े वो मिनिस्टर नरसिमा के लोगों के साथ पूजा करने जाता है मगर नरसिमा थोड़ा सा लेट निकलता है रास्ते में ही उस पर अटैक करके उसे उठा लूँगा पस्का करेंगे हैं उसके साथ का बज़ें थार्व है रहागाज़ाज प्रश। ग्रफबा जिएध लिए नराश्या थाल शालेटी के लिए ज़ नर रहाज़ेंगाँ आर आसे रहाज़ें इाक का बोँए़ागा रहाज़ई आको पाना ही रहाज़शना यिएगाज़ा से क्या होगे यह गाड़ी बीजे ले लेना गाड़ी बीजे हेलो जग्गा मंदर की तरफ जाने वाले रास्ते में कुछ अंजान लोगों ने हमें घेड़ लिया है करो लगोंधर कि वालो बोगंध्यों औरा का कि वाल वालों ुआ एंग दो बढ़ा है झाटना अलोगाई है झाले बदित्य अजू पिवा और्चा कर दो बारा है झाले झाले हैं जट है झाले-झाले सेराफिछ लेका झाले जाना है झाले फिर घंद! किसने भेज आये तुझे मुझे नहीं पता बाल क्या देख रहा है रहे किसने भेज आये कोई दिखने रहे हैं जुंड में होगा तो भी सिंग रहेगा किला होगा तो भी सिंग रहेगा जाल डाल कर सिंग को मार सकते हैं लेकिन इस नरसिम्हा को नहीं जल्दी चली ना इसे नीद आ रही है तुम लोगों का नाट अग भी ना ये सोने का टाइम है अब ये छोटा बच्चा है तो इसे नीद तो आएगी ना जीजा कुछ लग लग रहा है अपने सारे लोगों का फोन सुचफ है रखू को फोन करके उसे गाड़ी लाने को बढ़ो और इन सब को घर देज़ दो जीजा उधर जो लोग बैठे हैं वे हम पर नशार रख रहे हैं कि भाई बोलो जग्गा भाई वहां वाई च्ट बनके जो खारा खारा है वही है हां ठीक है ठीक है बाई वहां वाइट शेट पेनकर बैठा है ना वही है काड़ बुड़ी आर्गमन तुमारा ही नाम है क्या हुआ आप लोग कोला हलपूर क्या मतलब कोला हलपूर का नसिम्मा रड़ी तुम्हे सुपारी किस ने दी किसी ने मुझे सुपारी दी मुझे नहीं पता सब उस वकील ने कहा इसलिए किया उस वकील का घर कहा है बता हलो मैं अशोक बोल रहा हूं तुम्हें कितनी बार फोन किया मैंने तुम्हें फोन क्यों से चौफ कर रखा है मड़किरी में नर्सिमा को जो लोग मारने गए थे वो लोग पकड़े गए हैं इसलिए मैं वहां से बचकर अपने गाव में करता हूं चलो ठीक है मैं तुम्हें बाद में कॉल करता हूं हाना सुनिये फोन में बाद में भी बात कर सकते हैं पंडी जी बुला रहे हैं चलिए साली वाहन शाक वर्ष श्रावन शुद्ध दशक दिनांक 8-8-2014 में श्रीमान गुरुराज और श्रीमती महालक्ष्मी के द्वतिये पुत्र चिरंजीवी श्रीवराज जी से श्री धर्मराज और उनकी धर्म पत्नी श्रीमती पुष्पा की प्रथम पुत्री सुभाग्यवती जानवी से निश्चित मूरत में बड़े लोगों के सामने निश्चय किया गया है हलो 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 काटपूडी के आरगुमंची बोल रहे हैं आप कौन मैं वो नर्सीमा के बारे में बात करने आथा एक लॉयर के साथ आपके तौस्ट कहां चले गए थे आप उस वकील को फोन करो तो उसका मोबैल हमेशा स्विच आफ आता है मढ़ी करी में हमारा प्लान फेल हो हो गया है आपको पता है ना पता चल गया पर आप एक बार और ट्राय तो कर ही सकते हैं क्या का फिर से सर आज ही हम लोगों का डील खत्म होता है अगर इस बार में जेल गया तो मैं छूट पाऊंगा यह नहीं यह मुझे खुद को भी नहीं पता आप आकर प्लीज अपना प हाँ बोलो जग्गा मढकरी में भाई पे अटेक करने के लिए जिसने सुपाज दिया था ना उसका फोन आया था आज रात को आट बजे मार्केट में बुलाया भाई आज रात को पक्का में वो मिल जाएगा चै क्या हो है यार मढकरी में गैंग ने नरसीमा पर अटेक किया था चैना है नहीं तो नहीं立ा हुझा जैए लेकन आम उसे क्यों बचाने जयेंगे के रुक मैं देखता हूं क्या है कि मिस्तर है हेरी क्या तुमने मेरे लिए कुछ नया डाउनलोड किया है तुम्हारी बीवी का डाउनलोड किया देखेंगा अरे मेरी बात तो सुरू अरे ठरकी बुद्ड़ा फिर से वीडियो मांगने आया था पूरा ठरक गया है आज तो मैं इसको छोड़ूंगा नहीं रुक जा आता हूं मैं तिया ही वीडियो करनी है तुम बाहर जाओ के नहीं वह डेलिवरी देनी थी वह जा कहा ना का इसे बगा रही है और कल भाईया बोल रही थी प्यार की भाशा तुम्हारे समझ में नहीं आ रही थी अब जाते हो या फिर आजाता हूं जाता हूं है उसे क्यों भेज दिया वो क्या है ना शोना तुम्हारे पास तो मेरे लिए बिल्कुल टाइम ही नहीं है इंगेजमेंट से पहले तो यह सब ठीक था लेकिन इंगेजमेंट होने की बाद इतनी दूरी ठीक नहीं है आधी बीवी जो बन गए हो आधी बीवी क्या चाहिए अब फो बात यह है ना एन्योल एक्साम से पह स्वाईल के बारे में सोचते ही बारे में अम शादी के बारे में सीशते ही लाईट फेएल भय जआधा उचल रही है जाओ यहां से समझ में आया य안 है लória लेकिन उसके बहुत वाटाइम है अभी तुम बन तुम यहां से सुनो, चार ओर नरसिमा के आदमी पहले हुएं, जरा साधान रहना, ठीक है? वो ही है के सामने, सर, सर मैं यहाँ हूँ, सर, सर रुखिये, सर मैं यहाँ हूँ, सर, सर मैं हूँ, सर, पापा, सर मैं यहाँ हूँ, सर, सर आप कहां जा रहे हैं, उत्रो, उत्रो, पापा यहाँ पर क्यों आए हैं, कर दो कर दोगी हैं, उत्रो, सत्रो, प्रॉब सर दोगी, नहीं सर ठापगे हैं, जित्रो चापनूं। जित्रो, ओड़ी हैं, 550 तो. ब बाइ झाल, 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 झाल. कहा है वो, पताने कहीं दिखाए निदिया, छोड़ो मा तुसे, फुर्ट जाके, चल रहे, इधर आ, रुख, कहा जाएगा, झाल, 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 झा हुआ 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 है बहुआ है हुआ deze अए भुआ हέो या भाप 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 पह वह जख ए वह पंग पर राद राद पजय को तो है क्यों बाद प्रूस अजय कर राद माह ए वे व। हुआ हैं भाज हैं, प्राम का जाता हैं, तो करते तो घंसे हुआ हैं, भाज भाज हैं जईन्स एपहाँ! कि एखहा जो रिए एखहाँ! म anten के वाज खüğुए हैं, जिए ख़िए हैं! ईए एख! झाल के वा बाल के एखंग व्हाँ युए हैं कि अज़ है कि अज़ कर फटेड़िक है कि अफूजी। अरण वाम तर ओई अज़ टूआ अर आए ट smells पूणो ऑन अउ़ टूआटर कि अज गज़ टूआ इस ढा wh इभ कोई है कर दो अरुछ कर दो आीज हमाना आप लोग यहीं बेट कीजिए देखिए नथिंग टू वरी बीपी ज्यादा होने की वज़ेसे वज़े आदे घंटे में बिल्कुल ठीक हो जाइगा सर आप उनके कॉल लगते हैं वह मेरा और उनका वैसे कोई संबन नहीं है अब मार्केट में बेहोश होकर गिर गए थे तो उनकी जेब में यह फोन था सर उनके घर पे इंफॉर्म कर दीजिए मैं चलता हूँ सर थैंकि नमस्ते चल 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 लंबर चेक करो और घरवालों को फोन क्या है डॉक्टर से जूट को बला मैंने पिताजी को बचाया है यह बा कर देखना पड़ता है वह बादलों से ठका होता है जब बादल हड़ जाते हैं तब हमें पता चलता है कि आसमन कितना विशाल है मार्केट में आप बेहोश हो गए थे आपको किसी ने देखा और यहां आडमेंट करवा दिया दो दिन में डिश्चार्ज कर देंगे घबराने की कोई बात नहीं है शिव कहां है फोन करके बता दिया है बस आता ही होगा यह क्या है जी अभी थोड़े ही दिनों में घर में अचारणी है आप यहां वहां क्यों भाटकते भिड़ते हैं कोन है पता नहीं सिर्फ नंबर दिख रहा है कौन है मैं अशोक बोल रहा हूं उस कारडपूरी आर्गमन को मार दिया है टीवी न्यूज नहीं देख रहे हो क्या हलो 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 हारो आरू हरो ही पाबाब आग्र थे लिमा कि में अड़्ल से मरों ए देख अख सर्भा तो फर हम दिम्हें समय के देखा हैाँ टाज आठाइ मुझे मारने आया थे किन वह रहीं तुम्हें वो रहा तुम यह देखा थे तो लोंगे हैं जैसे नेखां मैं क्या कर तुही बता मैं खुद अपनी लाश को डो रहा हूं मेरा बेटा मेरा खुन मेरी सांसे अगर कोई उछ से चील तो क्या मैं घर बैठके खाना खा सकता हूं तुही बता हूं कि मैं घर में रहता हूं तो मुझे बेटे की याद आती है कि पुम्रा पैसा चला गया पर मेरे बेटे के हत्यारों का कुछ नहीं कर पाया अशोक कि उन्हें हर हाल में मरना होगा हर हाल में मरना होगा कि मुझे इस थोचा था वो बुढ़ा अकेला होगा लेकिन एक और ने आकर उसे बचाया मतलब वो दोनों प्लैन बना कर उस बस्टेड में आये होंगे अब तक तो उन लोगों ने मेरे पिताजी को ढूंड़ना शुरू कर दिया होगा और दो दिनों बाद मेरी शादी होने वाली है उस बुढ़े को बचाने वाले ने अपना मूझ क्यों ढगा हुआ था या तो वो हमसे अपनी पैचान चुपाना चाहता था या फिर वो जरूर हमारी पैचान वाला कोई था मेरे पिताजी कौन है ये जानने से पहले ही मुझे किसी भी तरह उसे उठाना होगा एक साधारन आदमी ने मुझे मारने के लिए तीस लाख रुपे की सुपारी दिया है ये कोई मामली बात नहीं है हम लोगों ने आम पबलिक में से कितने लोगों को मारा हर साल महाशिवरात्री में नर्सिमा इस मंदिर में आता है वो भगवान का दर्शन करने के लिए अंदर जाता है तो किसी को अंदर नहीं छोड़ा जाता उसके आदमी बाहर खड़े रहते हैं यहां उसे नहीं मार सकते मेले में रत खींचने का कारिक्रम होता है उस रत को नर्सिमा ही खींचता है लोगों के बीच कौन किसे मारी का पता नहीं चलेगा पबलिक को पता चले उससे पहले ही उससे मैं मार दूँगा मंदिर के पीछे का ये पैदल रास्ता यहां से पांच किलो मिटर दूर कैलाज गिरी तक जाता है यहां से पैदल चलेंगे तो एक घंटे में तो पहुँच सकते हैं मैं जैसे ही अपना काम पूरा करूँगा यहां पे आ जाओंगा तो कार में मेरा वेट करना और फिर यहां से हम लोग निकल जाएंगे ठीक है गंग्स्टर के अलावा हम लोगों ने पबली के 15 लोगों को मा रहा है उन में से तैसिलदार गौर्मेंट डॉक्टर उसके बाद ऑटो ड्राइबर राजा तेजल धननजय आपका फ्रेंड बैंकेटेश नाइडू मुन्सिपल कॉलोनी का शंकर इन सबको हमने फेस किया होगा तुम अखेले जाओगे या पुलिस के साथ जाओगे यह तुम्हारी मर्जी लेकिन कल तक इस लिस्ट में जितने भी लोग हैं वो मेरे सामने होने चाहिए जाओ ठीक है भाई भाई के साथ बास ही गया एक मिनिट लाइन पर रहो बाई से पूछ कर बताता हूं म कल राज से ही फोन आ रहा है मिनिस्टर साब आपसे बात करना चाहते हैं मामला क्या है वह तो नहीं पता है भाई ठीक है अलो बाई मिलने के लिए तैयार है ओके अगर ऐसा है तो पल्लेवी थिटर में सेकेंड शो में आने के लिए कहो साहब वहीं आ जाएंगे ठीक है एक चोटी सी इनक्वारी है कल सुबह आप कमिशनर औफस में आजाईएगा कमिशनर के आफस में पर क्यों वह आपके बेटे के एक्सीडेंट के बारे में कुछ इनक्वारी करनी थी हो हां ता आँ थैंक्यू सर आपका एक और बेटा है नहीं है आप आते वक्त उसे भी ले अपने जो लिश्ट मुझे दी थी उन सभी को मैंने आफिस में बुलाया है भाई को बोलो कि चेक कर ले भाई मिनिस्टर साब के साथ मीटिंग में बीजी है मैं बाद में तुम्हें फोन करता हूं अरे यार तु कहां है मैं थीटर में हूँ है पागल है क्या तू मैंने थीटर जाने से मना किया था ना मंदिर में उसे मारने का प्लान था तो थीटर में जाने का रिस क्यों लिया तूने कल क्या होने वाला है यह तो किसी को भी नहीं पता मैं यहां पर कबसे वेट कर रहा हू थोड़ी देर यहां रुखता हूं नहीं तो मंदिर में खत्म कर देंगे देख यार जब तक वो लोग तुझे पहचान नहीं लेते तब तक ही तू सेफ रहेगा अगर उन्होंने पहचान लिया तो मैं बाद में फोन करता हूं तुझे हेलो हेलो कॉवबरो यहान में पहत ब करते हो हुबरो यह हुबरो जच पहान झाल कि तो उन्हों से दो में त bell करता हूं कौन है कौन बैठा है अंदर दर्वाजा खोल निकल भे निकल रहा है कि नहीं बार निकल क्या कर रहा है अंदर बातरूम गया था भाई ठीक है निकल ठीक है भाई भाई आप जाओ भाई इसे तो मैंने कहीं देखा है है उदर रुक क्या ना में तेरा शिवराज कहां रहता है कल्पेट कल्पेट में कहां इश्वर के मंदीर के पास क्या हुआ कोच नहीं भाई मुझे क्यों मारा भाई कल्पेट में इश्वर का मंदीर मेरा भी वाई एरिया है मुझसे जुट बोलता है मैं जुट नहीं बोल रहा हूं भाई तुम चाहो तो किसी से भी पूछ लो वाले बाई उस दिन लाल स्वेटर वाले के बारे में जो नहीं भाई आपने किसी और को देखा होगा मैं चलता हूं है मैं तुछ से कुछ बोल रहा हूं और तुछ जाने की बात कर रहे है शट छोड़िये ना भाई शट छोड़ो ना क्या कर रहे हो भाई कुछ थए भाई उम्हाद जाई रहे हो भाई उन्हां और भाई यद भाई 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 लग भाई पका भाई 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 जांने कि आप पाई भाई भाई लग二 गह भाई बाई वह हमारे एरिया में खुशा है भाई उसे छोड़ूंगा नहीं भाई आधे घंटे में आपके सामने रहेगा मौला भाई मंजा अपने एरिया में एक लड़का खुशा है वह भाई को मारने के लिए आया था वह तेरे घर के तरफ ही गया है मेरे घर की तरफ हाँ यहीं पार है अभी बागे गया है तो बात क्या कर रहा है पकड़ उसे चलो और बात को धिए और में एतिवना थे अप्ड़र wife थाई ए। नधने लिए दालगे गन्हरा घम्टनि यही है जोगरो है म्हां जोग nytपने प्ट कर दोगड़रस जड़र से हंगी है जोग है उलोमी जोड़रे थ्वाले है तो ब покупatto है थाय। लंदिरी तुम्हारा पीछा क्यों कर रहे हैं कुमार को उसने मार दिया उस दिन तुमने उसे बर्स में बिठा दिया उसके बाद पुलिस वालों दे उसे पकड़गंदर सिमा के हाथ में दे दिया हेलो भाई जग्गा तेरे हाथों इसकी माउक लिखिये इसलिए मैंने इसे जिन्दा छोड़ दिया है आजाओ आ रहा हूं भाई उस कमीने को नंदनी के सामने ही मारूंगा चोड़ा मजह जगा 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 नहीं बत्मार उलसे नहीं बत्मार उलसे बत्मार उलसे नहीं उलसे लगाँ इसके सर के दोट टुकुड़े करके इसे मारो चलो नहीं जगा छोड़ दो उसे जगा नहीं जगा नहीं उसे छोड़ दो जगा मेरी आंकों के साव देहीं उसे टोचर करकर के उसकी जाल ले ली तोवारे फ्रेंड की मात में ही बज़े से हुई है आहा हाँ शिवा वोलोगे दाल भाई पकाल उसे हुआ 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 हु किझेट आपाई ट कर दो ऑ्राट। किझेटाई शटने अनृ अना ड़तेतो मैं जियाrit केका ड़ता न tweet मैं शड़ता है बार लोग ऑ afraid प्याρώई दो झात झात गफ लग लंग एक लगाना मेंगा झाल वर लाना ते ऊजज हैं वर सेंको सा उड़ी आड़ी कि वैंक, अपर बादाना नहीं कि विएक ऑना गचर कर ड़ी आड़ी आकर कि एंग उड़ेह कि पड़ेहँ कि एंग एंगा वर बदुट यज़ेह तो हैं चल्ष राल जय लुभट सिवयर जयर को जयर जयर को वेगरा कि हुटиля 20 मैं दोग मैं, दूिए था कंछे। फस दूर संव시면 के बाल करा रेओंछू कर दो कर दो दो जो जो कर दो दो जगा लुग से हो जो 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 जगा लुब जो के लिए हैं मारो, शिवा, मार नालो, उसे, मार नालो! शिवा, बाच्चाओ, शिवा शिवा, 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 शिवा... शीविए! शॉट्टे, शॉट्टे! देख मैं आगे आओ, ये लंदू, कमीशेर को फोलना जदा आजा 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 बचे मालेगा को काज आई, आजा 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 तरुँ ढहता है है कर तenda कर ले लेड़ दो अटा कर लेड़िसो झान झान झा कुच्ट सेथरी चुल केना आधि टेएब तंनी गryrep weather उनना का उनना कुट्रवीन माहा नय एक में एक पूर खटेए सम्झेंर गीनला हुलत पूरा रोग सम्झेरेग आधिए कुट्रवीन तंनी गेले सुननने नहींतटमक्त तंनी गए साफ़र... साफ़र... वोग साफ़र बढ़र स्राइब लाँ पीज़गो आवा है प्रोब्डिए सावे झाल के आप एट तो आप तेरी मुझ से क्या दुष्मनी है बता अगर मैं कौन हूं बता दूंगा तो मैंने अपनी लिए तुझे मारा है ऐसा लगेगा तेरे जिंदगी में तुने कितने लोगों की चान ली होकी तुम जैसे लोग खुद की जिंदगी के लिए मासूम लोगों की जिन्दगी के साथ खेलते रहते हो ना लेकिन जब उन्हीं में से कोई इनसान अपना असली रूप दिखा देता है तो तुम जैसों के लिए वो काल बन जाता है और फिर तुम जैसे लोगों का खात्मा हो जाता है हुआ है जेरि अठाम है नसे उन्मेन काल चाना है जा जैसंदव कर जा कर जोड़र है जिसका जाता है जाता है जाता है प्राइब हलो पुलिस टेशन लोगों के लिए खुशी का समाचार नरसिम्हा यूग का अंत पुलिस को कंकाल बन कर मिली है उस दुष्ट की लाश आराम से सास लेने लगे हैं कोलार के लोग कोलार से 15 किलोमिटर दूर एक सुनसान जगह के एक कुवे में मिली है उसकी लाश ये लाश दो दिनों से कुवे में रहकर कंकाल बन गई है वो लाश नरसिम्हा की ही है ये साबित हो गया है और पुलिस खून करने वाले का पता लगाने की कोशिश कर रही है नरसिम्हा कोलार में किसी को भी चैन की सास नहीं लेने देता था अभी कोलार में नरसिम्हा की मौत की वज़े से लोगों में एक खुशी कामा हॉल है नरसिम्हा की मौत की वज़े से कोलार की जनता को मुखती मिल चुकी है शीवा शादे के लिए तुमने अपने फ्रेंड से तीन लाख रुपे का करजा लिया है क्या नहीं भापी तो फेर इतने पैसे कहां से आए वो मैं पापा के साथ बात करता हूं पापा पापा एक मिनट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् झाल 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 झाल